जिसके अंदर में आप सभी लोग को बताने वाला हूँ Top 10 Racing Games for Android Devices जी हाँ दोस्तो, Top 10 से मेरा मतलब है जो की बहुत ही कमाल के High Graphic Racing Games अविलेबल है Android Devices के लिए जो की आप लोग को पॉइड कराएं काफी कमाल की Graphics, बहुत ही अचा है Environment Racing का साथ ही साथ में काफी कमाल की Cars और Tracks वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है, आप लोग के लिए इंपोर्टेंट हुजादा है वीडियो के साथ एंटक बने या ना साथ ही साथ में अगर वीडियो अच्छी लगे तो जरूर से जरूर वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा जी हाँ दोस्तो मेरा नाम है प्रतीक, स्वाइट करता हैं दोस्ता आप सभी का हमारे YouTube चैनल ProTech में सो दोस्तो वीडियो को जादा लंबा नहीं करते हैं और जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस काउंट डाउन को सो फ्रेंड्स बिदाव डेस्टिंग अनी टाइम लस्त डेसिंग गेम की सीरीज को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीज़ा आप सभी लोग को बता देना चाहता हूँ जितने भी गेम से सीरीज के अंदर रेंज है वो किसी रैंकिंग के हिसाब से नहीं लगाया है वो दोस्तों Android का Most Popular और All Time Favorite ड्रेसिंग गेम है वो लोग दोस्तों को कि यह उपर से जितने भी रेसिंग गेम के फैन है Android डिवाइसे के लिए वो सभी इस गेम को सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं आई होप आप सभी लोग को पता चल गया होगा कौन सा ये गेम है गेम का नाम है दोस्तों Asphalt 8 Airborne क्योंकि दोस्ते जो गेम जिस टाइम पर आया था काफी पॉपलर हुआ था बहुत ही कमाल की ग्राफिक्स आप लोगों को पॉइड कराता है इनफेक्ट बहुत ही अच्छी नमबर वन रेटेट एंड्रोइड का रेसिंग गेम मानना जाता है ये ट्रैक्स के लिए अपनी कार्स के लिए जाना जाता है तो इसके बारे में जादा कुछ बताने की मिचे जरूरत नहीं है तो चलिए दोस्तो मूफ करते हैं हमारे सेकंड गेम की तरफ तो दोस्तो वैसे तो एसफोर्ड के आप लोगों ने देखा हुआ का बहुत ही सारे गेम्स अव्लेवल हैं अड्रोइड डिवाइसे के लिए लेकिन मैं यहाँ पर से बात करने वाला हूँ जो की मेन मेन गेम्स हैं तो यहाँ पर से हमारा दूसरा गेम भी एसफोर्ड सीरीज का ही निकल के आते हैं मैं बात कर रहा हूं दोस्तों एसफोर्ड 9 की एसफोर्ड 9 लेजेंड डोस्तों Android का latest racing game है बहुत ही latest generation वाली graphics आप लोगों provide कराएगा चाहे हम लोग बात करें दोस्तो latest generation की cars की, tracks की और उसके racing experience की तो I hope दोस्तों आप लोगों ये game पसंद लाएगा हाला कि जादा तर gamers को as for 8 इसके comparison में जादा पसंद आता है तो अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर से हमारे third game की आने की तीसरे नमबर पर कौन सा game निकल के आता है इस series का, तो दोस्तों जो तीसरे नमबर पर game निकल के आता है उसका नाम है grid autosport दोस्तो grid autosport game जो है officially अभी तक android के लिए launch नहीं हुआ है यह already आ चुका दोस्तों आईगे एस devices पे गेम की graphics अगर मैं compare कौन स4 9 से तो बहुत ज़्याद आच्छी आप लोगों देखने के लिए मिलेगी काफी कमाल का game है आप लोगों है दोस्तों यह सवाल होका यह game android में मुझे कब देखने के लिए मिलेगा दोस्तों android में आप लोगों देखने के लिए मिल सकता है 2019 की starting में जी हा दोस्तों यह confirm है 2019 की starting में आप लोगों एक game android devices पर देखने के लिए मिल चाहेगा अब चलते दोस्तों यहाँ पर से हम लोग जल्दी से जल्दी move करते है हमारे series के 4th game की तरफ जी हाँ दोस्तों project cars go एक project launch कर रहे है android devices के लिए अभी तक तो नहीं आया है officially android devices पर उमीद यह लगाई जा रही है कि 2019 की starting में यह game भी आप लोगों android पर देखने के लिए मिल चाहेगा जी हाँ दोस्तों यह news में तरफ यह confirm है जले दोस्तों सभी चीज़ों को दिहान में रखते हुए हम लोग जल्दी से जल्दी move करते हैं हमारे series के mid में यानि कि मैं बात कर रहे हैं दोस्तों हमारे 5th game की क्योंकि हम इस series को cover कर रहे है android के number 1 game से यानि कि जितने भी games मैं series के बताने वाला हूं वो android को सबसे अच्छी graphic वाली racing games है तो यहाँ पर से जो 5th game निकल के आता है वो है दोस्तो f1 mobile racing game जो है दोस्तों वो consider करके बनाया गया है f1 games के जो consoles पे आते हैं like ps4 और pc पे उसी की graphics से एक mobile racing game निकाला गया है यह game भी दोस्तों अभी तक officially android पे नहीं आ है लेकिन मैं guarantee देता हूं कि इसी साल में आप लोग को end 2018 में देखने के लिए मिल जाएगा जी है दोस्तों यह game आप लोग अभी देखने के लिए मिल जाएगा हाल फिलाल में android devices के लिए बहुत यह अच्छी graphics है जैसा कि इससे मैं आप लोग trailer में देखी बा रहे होंगे तो यहाँ पर से दोस्तों हम लोग complete कर चुके हैं हमारे 5 games को याने कि हम लोग series के middle में बहुत चुके हैं अब जल्दी से जल्दी हम लोग move करते हैं यहाँ पर से हमारे 6th game की तरफ जो genre होता है need for speed का वो आप लोग को यहाँ पर से feel होगा तो चलिए दोस्तों यहाँ पर से हम लोग move करते हैं हमारे series के 7th game की तरफ तो यहाँ पर से हम लोग series को जल्दी जल्दी लेकर के चल रहे हैं आगे और जो 7th game निकलके आता है racing games की तरफ से वह दोस्तों CSR racing 2 दोस्तों CSR जो racing है वो अपना शिकंजा कसरी है android racing की तरफ पहले इनका CSR racing पहला गेम आये था आप CSR racing 2 आ चुका है और यह जो games है यह काफी अच्छा बनाते हैं डवलब करते हैं उसी को और एक काफी अच्छा experience आप सभी लोग को प्रवाइड कराते हैं racing games के comparison में तो आप लोग मुझे बताएगे के जुरूर आप लोगो इनके games कैसे लगते हैं comment section में तो इन सभी चीज़ों को धिहान बेकते हुए चलिए दोस्तों हम लोग जल्दी से लिलनी move करते हैं हमारे 8th game की तरफ तो जैसे कि दोस्तों मैं आप सभी लोग को पता है हम इस series के अंदर सिर्फ उन games को discuss कर रहे हैं जो कि अभी तक की सबसे अच्छी graphics लेकर के आएं android devices पे तो उसके हिसाब से जो एर्ध game निकल के आता है वो है दोस्तो real racing 3 जैसा कि इसके नाम से बता चलता है दोस्तो real racing की बि आप लोग ऐसा लगे है कि आप लोग console पे बैट करके real games को enjoy कर रहे हैं असलियत में car को चला रहे हैं तो चले दोस्तों यहाँ पर से हम लोग move करते है हमारे 9th game की तरफ हम लोग पहुँची के अपने series के second last game की तरफ तो series जल्दी से जल्दी end हो रहे हैं वाली है अगर आप तो F1 2016 एक अलड़ी जो console पे गेम आ चुका है PC पे गेम आ चुका है उसका ही version android पे लाया गया था F1 के गेम्स हमारे android के लिए काफी time से आते रहे हैं हाला कि दोस्तों अब तब F1 2018 PS4 पे आ चुका है लेकिन हम लोग Android पे F1 2016 का मजा ले सकते हैं जिन लोग को Formula 1 racing games खेलने का शौक है उनके लिए जो गेम है ये काफी अच्छा उनको मजा प्रोवाइट कराएगा तो दोस्तों आज की हमारी series यहां ही तक थी अब एक गेम बस आ है बस जली जली उस series को भी end करते थे हैं मैं जादा time upload कर नहीं लोगा तो दोस्तों जो 10th game निकल के आता है इस series का वो है need for speed most wanted दोस्तों मैं इतना कहना चाहता हूँ जितने भी racing games के जो fan होते हैं वो इस game को जरूर से जरूर जानते होंगे दोस्तों क्योंकि यह एक बहुत ही popular racing games रह चुका है चाहे मैं बात करूं young generation की या फिर पुरानी generation की यह game जो है काफी अच्छी graphics भी आप लोग को provide कराता ह यह remastered version लाए गया से अंगर डिवाइसे पे जो की most wanted गेम अलड़ी आया था उसका और काफी अच्छा गेम है पसंद है इसकी experience के लिए इससे जाना जाता है इसकी storyline के लिए इसकी cars का इसका police का इसकी जो story है बीच में police आ जाती है इस तरीके की बहुत यह चलगता है इस game को प्ले करने वे तो यह थी दोस्तों आज की हमारी racing games की series आई होप आप सभी लोग को इस series पसंद आई होगे अगर पसंद आई होगे तो ज़रूर सब अपने friends के तार शेयर कीचे और शेलों को subscribe करना वाद भूलेगा दोस्तों को कि यहाँ पर समय आप लोग के लिए इसी तर आई तिल दन की वाचिंग